दोस्तों, इस वीडियो में UP Board के 10th class का जो हिंदी का पेपर आया उसमें जो शुरुआत के 20 क्वेश्चन थे बहुविकल्पी, उनके सही आंसर जानेंगे। तो दोस्तों, जो पहला क्वेश्चन था वो था आचार्य रामचंद्र शुक्ल किस युग के लेखक हैं? तो दोस्तों इसका सही आंसर हो जाएगा शुक्ल युग। और वहीं दूसरा क्वेश्चन था गबन की विधा है, तो दोस्तों इसका सही आंसर हो जाएगा उपन्यास। तीसरा क्वेश्चन था कंकाल के लेखक हैं, इसका सही आंसर हो जाएगा जयशंकर प्रसाद। चौथा क्वेश्चन था कलम का सिपाही कृति है, तो दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा अमृत राय की। और वहीं पांचवा जो क्वेश्चन था शुक्ल युग की समयावधि है, इसका आंसर होगा 1919 ईस्वी से 1938 तक। वहीं जो छठवां क्वेश्चन था साकेत रचना है, इसका सही आंसर हो जाएगा मैथिली शरण गुप्त। और वह सातवां जो क्वेश्चन था महादेवी वर्मा कवित्री हैं, तो दोस्तों इसका सही आंसर हो जाएगा छायावाद युग की। और आठवां क्वेश्चन था गंगा लहरी रचना है, इसका सही आंसर हो जाएगा ए पद्माकर की। नौवां क्वेश्चन था आधुनिक काल की समय सीमा है, इसका जो आंसर है डी 1843 ईस्वी से अब तक। और दसवां क्वेश्चन था महादेवी वर्मा की रचना नहीं है, इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी युगांत। और वहीं ग्यारहवां जो क्वेश्चन है हास्य रस का स्थायी भाव है, इसका सही आंसर हो जाएगा बी हास्य। बारहवां क्वेश्चन था पीपर पात सरस मंडोला उपयुक्त पंक्ति में अलंकार है, इसका सही आंसर हो जाएगा उपमा। और वहीं जो तेरहवां क्वेश्चन था सोरठा छंद में चरण होते हैं, इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए चार। और दोस्तों जो चौदहवां क्वेश्चन है वो है उपदेश शब्द में प्रयुक्त उपसर्ग है, इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी उप। पंद्रहवां क्वेश्चन है प्रत्यय के भेद हैं, तो दोस्तों इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी दो। हानि लाभ में समास है, ये है सोलहवां क्वेश्चन, इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए द्वंद्व। और सत्रहवां जो क्वेश्चन है मछली का पर्यायवाची है, इसका दोस्तों जो सही आंसर होगा हमारे हिसाब से ऑप्शन बी होगा मीन। और अठारहवां क्वेश्चन है यद्यपि में कौन सी संधि है, इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी यण संधि। और उन्नीसवां क्वेश्चन है मधु शब्द का द्वितीय विभक्ति बहुवचन रूप है, इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी मधुनी। और जो लास्ट क्वेश्चन बीसवां क्वेश्चन है पठेताम धातु का वचन एवं पुरुष है, इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी प्रथम पुरुष द्विवचन। तो दोस्तों ये थे 20 क्वेश्चन। इसमें हो सकता है दोस्तों एक आध क्वेश्चन का मैंने आंसर गलत बता दिया हो, आप लोग अपने हिसाब से सही से मिला लेना। वैसे हमने पूरी कोशिश की है कि सभी के सही आंसर दिए जाएं। तो दोस्तों यदि आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन कर दीजिएगा।